हेलो डियर फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ मैं अपने चैनल पे एक नए टॉपिक, एक नई बात के साथ। तो फ्रेंड्स, ऐसा है कि जैसे कि आपको पता है, कोई ना कोई क्वेरी, कोई ना कोई आप लोगों के सवाल लेके मैं आपके रूबरू होता हूँ। तो आज भी जिस मुद्दे पे मैं बात करने जा रहा हूँ, एक बहुत ही कॉमन सा मुद्दा है और बहुत सारे लोग आप में से उस मुद्दे को अपने आप से रिलेट कर सकते हैं। और जिस टॉपिक के बारे में आज मेरी डिस्कशन होगी, तो वो ख़ास तौर पर जो बिगनर्स हैं, काफ़ी हद तक जो इंटरमीडिएट प्लेयर्स हैं, उन पे तो ये ज़रूर लागू होगी ये बात। और इवन जो अच्छे प्लेयर्स भी हैं तो वो तो खैर इस चीज़ की प्रैक्टिस करते ही होंगे, बट बहुत सारे लोगों को ये एक कन्फ्यूजन रहता है कि जब हम कोई सॉन्ग प्रिपेयर करना शुरू करते हैं तो हमें क्या-क्या स्टेप्स जो हैं वो फॉलो करने चाहिए। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। तो फ्रेंड, सबसे पहली बात यह है कि कोई भी सॉन्ग जब होता है तो उसके तीन मेन जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं नोट्स, उसके बाद है रिदम और तीसरे नंबर पे है फील। तो ये तीन चीज़ें किसी भी सॉन्ग में हर हाल में करेक्ट होनी चाहिए। तो इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ अगर खराब हो गई या अच्छे से प्रिपेयर ना हुई तो पूरे सॉन्ग का मज़ा जो है वो खराब हो जाएगा। अब इन तीन चीज़ों में से भी जो पहली दो चीज़ें हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्वर और ताल। नोट्स की मैंने बात की जो कि स्वर है, रिदम की बात की वो ताल है, उसके बाद उसके अंदर आएगा फील। तो इसी सीक्वेंस को आपने मेंटेन रखना है जब आप कोई सॉन्ग प्रिपेयर कर रहे हैं। तो स्वर, ताल और उसका फील, तो इन तीनों का जो सीक्वेंस है, आपने जब कोई सॉन्ग प्रिपेयर करना है तो इसी सीक्वेंस में आपने प्रिपेयर करना है। तो कहने का मतलब क्या है, सबसे पहले आपने स्वर ढूंढने हैं सॉन्ग के। अगर आपके पास नोटेशन है तो उसको आपने नोटेशन के साथ बजा के देखना है ताकि जो भी उसके करेक्ट नोट्स हैं वो आप अच्छे से बजा पाए। तो ताल को आपने तब तक नहीं हाथ लगाना जब तक कि आपके सभी जो नोट्स हैं वो अपनी जगह पे करेक्टली ना आ जाएं। एक बार आपके नोट्स आ गए, उसके बाद फिर आपने उसकी ताल के साथ प्रैक्टिस करनी है। अब ताल के साथ से मेरा ये मतलब नहीं है कि डायरेक्टली आप करियोके के साथ ही प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें। तो मैंने आपको जो आ, कुछ एक ऐप्स बताई थी, जैसे मेट्रोनोम की ऐप है, तो चाहे वो ऐप हो या आपके कीबोर्ड का मेट्रोनोम हो, उसके ऊपर आप एक जो भी उसकी स्पीड है सॉन्ग की, उस स्पीड पे मेट्रोनोम लगा के उसको ताल के साथ एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिए अगर आपको ताल में दिक्कत है तो। अदरवाइज ऐसा नहीं है, आप उसको करोके के साथ भी डायरेक्टली प्ले कर सकते हैं।
तो पहले नंबर पे नोट्स। नोट से मेरा मतलब बिल्कुल सिंपल और प्लेन नोट्स। अभी इस स्टेज पे आपने गाने के अंदर किसी तरह का कोई फील डालने की कोशिश नहीं करनी। फील से मेरा मतलब किसी तरह की कोई मुर्की, हरकत या हैंड वाइब्रेटो हो गया जैसे, या कोई मॉड्यूलेशन हो गई, वो कुछ भी अभी इस स्टेज तक आपने नहीं करना जब तक कि आप नोट्स को करेक्टली प्ले करके अपने दिमाग में ना बिठा लें। उसके बाद फिर मैंने ताल की बात की, चेक कर लें कि आपका सॉन्ग बिल्कुल ताल में आ रहा है। फिर तीसरे नंबर पे बात आती है फील की। तो फील के ऊपर मैंने अभी लास्ट मेरा जो वीडियो था वो पूरा का पूरा वीडियो फील के ऊपर ही था कि फील कैसे लेके आए, क्या-क्या चीज़ें हैं जिससे कि हम सॉन्ग का जो मूड है या फील है उसको बरकरार रख सकते हैं। तो अभी मैं आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल के माध्यम से थोड़ा सा आइडिया दूंगा कि प्लेन नोट्स और फील, क्योंकि पहला स्टेप था प्लेन नोट्स स्वर, और उसके बाद तीसरा स्टेप मैंने आपको बोला फील वाला। तो फील को जब आपने इनकॉर्पोरेट करना है, मतलब जो फील वाले नोट्स हैं जब सिंपल नोट्स में उनको डालना है तो क्या फर्क पड़ेगा। तो अभी एक मैं बहुत ही सिंपल एग्जांपल ले रहा हूं, जाने कहाँ मेरा जिगर गया जी, उस सॉन्ग की। उसको मैं अभी प्लेन बजाऊंगा, पहले मैं उसके नोट्स ढूंढ रहा हूं। तो अभी मुझे नोट्स मिल गए। स्लो पहले बजाना है, स्लो बजा के मैंने नोट्स ढूंढ लिए, फिर उसको उसकी अप्रोप्रिएट स्पीड पे मैंने कई बार प्लेन बजा लिया। अब मैं इसके अंदर कोशिश करूंगा कि जो मुर्की है या फील है या जो रिलेटेड फील लाने के लिए जो हमारी चीज़ें हैं तो वो कैसे लेके आनी है। फिर मैं ढूंढूंगा। तो ये आपने देखा कि दो मुर्कियां मैंने ली। तो प्लेन क्या था, तो पहले इसकी बार बार मैं प्रैक्टिस करूंगा, उसके बाद फिर वो जो फील वाला पार्ट है मुर्कियों वाला। और इसमें आपने एक चीज देखनी है कि जो ड्यूरेशन है इस मुर्की की वो आपकी रिदम के अंदर आनी चाहिए। तो दोनों बार मैं आपको बजा के दिखाता हूं। तो ये, ये जो चीज है इसकी जो ड्यूरेशन है, तो ये दोनों ड्यूरेशंस मैच करनी चाहिए। मतलब आप जो प्लेन नोट बजा रहे हैं और जो मुर्की के साथ। मुर्की कई प्रकार की हो सकती है। ये जो मैंने मुर्की ली है बिना स्लाइडर की है। अब इसी सॉन्ग में एक स्लाइडर वाली भी मैं मुर्की आपको छोटी सी लेके दिखाता हूं, सेकंड लाइन। तो ये प्लेन नोट्स हैं। अभी स्लाइडर लगा के पहले स्टेप में मैंने प्लेन नोट्स ढूंढे, दूसरे स्टेप में मैंने जो स्लाइडर का यूज़ है वो देखा, उसको सिंपल किया। अभी तीसरे स्टेप में मैं स्लाइडर के साथ मुर्की लूँगा और उसकी जो ड्यूरेशन है मुर्की की, वो आपकी जो नॉर्मल प्लेन नोट है उसके अंदर फिट बैठना चाहिए। तो पहले प्लेन बजाऊँगा स्लाइडर के साथ, फिर मुर्की लूँगा मैं स्लाइडर के साथ। अभी मुर्की। तो ये एक चीज है कि जो आपने फील डालना है, मुर्की बजानी है, तो वो तीसरा स्टेप है और वो उस सॉन्ग का जो रिदम है उसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। तो चाहे आप हैंड ट्रेमोलो, हैंड वाइब्रेटो की बात कर रहे हैं, तो किसी भी तरह का आप कोई भी इफेक्ट डाल रहे हैं वो तीसरी स्टेज पे आएगा। उसको कभी भी आप स्टार्टिंग में जब प्लेन नोट्स बजा रहे हैं, मेरी मतलब पर्सनल ये एक्सपीरियंस है या रिकमेंडेशन है, उस समय उस चीज को ये डालना स्टार्ट मत करें इसके अंदर, क्योंकि उससे आपका जो ये सॉन्ग प्रिपेयर करने का टाइम है वो बढ़ जाएगा, प्रोलॉन्ग हो जाएगा, तो आपके उसमें डिले हो जाएगा। तो आप पहले सिंपल बिल्कुल आप ऐसे बजाएँ कि जैसे अभी आप बिल्कुल सीख रहे हैं, जैसे कोई बच्चा बजाता है, बिल्कुल किसी तरह की कोई कलाकारी नहीं, तो बिल्कुल प्लेन की उसकी आप बार बार प्रैक्टिस कीजिए ताकि पूरा सीक्वेंस सीक्वेंस ऑफ नोट्स वो आपके माइंड में बैठ जाए। उसके बाद उसको रिदम के साथ बजाइए ताकि रिदम आपके माइंड में बैठ जाए। जब ये दो चीजें माइंड में आपके बैठ जाएँगी, कंपोजिशन, नोट्स, रिदम, फिर आप उसके अंदर जब फील वाला पार्ट लाओगे तो फिर आपको आसानी होगी उस चीज को उसके अंदर इनकॉर्पोरेट करने की। फ्रेंड्स, ये कुछ एक बातें थी। इसके बाद फिर जब फील भी हो गया, सब कुछ हो गया, then you can move to the karaoke part. फिर उसको आप करोके के साथ बजा के, बार बार उसको बजा के प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कहाँ पे आपने उठाना है, कहाँ पे आपने छोड़ना है। तो जहाँ पे छोड़ना है वहाँ पे क्या आपने वाइब्रेटो करना है या वॉल्यूम जो है उसको डाउन करना है हारमोनिका का, तो उसी तरह से बीच में जो मुर्कियां हैं वो कैसे लेनी है, तो वो सभी चीज़ें बिल्कुल लास्ट स्टेप है जब आप करोके के साथ इसको प्ले करेंगे। तो ये फ्रेंड्स एक जनरल सी बात थी, शायद आपको कहीं बुक्स में नहीं मिलेगी ये चीज़, तो मेरा ये तजर्बा था, मैंने अपने एक्सपीरियंस से आपको बताया। हो सकता है कि जो और टीचर्स हैं, गुरु लोग हैं, उनका कोई अपना एक्सपीरियंस हो, अपना तजर्बा हो, बट जो मेरा एक्सपीरियंस है तो उस हिसाब से मैंने जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर जो फॉलो करना चाहिए तो वो आप सभी के साथ शेयर किया। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि मेरा आज का वीडियो आप सभी के लिए फ़ायदेमंद रहेगा और आपको सॉन्ग्स प्रिपेयर करने में हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स, जल्दी ही मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए do take care of yourself and goodbye for now.